हेलो दोस्तों, आज हम देखते हैं ctet exam के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पेपर में क्वेश्चन बार बार आते हैं। ज़रूर वीडियो देखिए, ये इसका part -2 है। ctet से रिलेटेड जितने भी वीडियो हम बनाएंगे उसे आप ज़रूर देखिएगा, जिससे आपका एग्जाम 100% क्लियर होगा। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन, और वीडियो को आप ज़रूर लाइक कर लें। पहला क्वेश्चन है, कोहलर यह सिद्धा सिद्ध करना चाहता था कि सीखना, कोहलर यह सिद्ध करना चाहता था कि सीखना आगे क्या आएगा, एक ऐसी स्थिति है जिसमें व्यक्ति पशु से श्रेष्ठ है, या फिर स्वायत्त यादृच्छिक क्रिया है, या फिर संज्ञानात्मक संकार्य है, या फिर परिस्थिति के विभिन्न अंगों का प्रत्यक्षीकरण है। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर हो गया इसका संज्ञानात्मक संकार्य है। क्या है? संज्ञानात्मक संकार्य। कोहलर यह सिद्ध करना चाहते थे कि सीखना संज्ञानात्मक एक संकार्य है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्रिया प्रसूत अनुकूलन सिद्धांत का प्रतिपादन किया था, कौन किए थे? क्रिया प्रसूत अनुकूलन सिद्धांत का प्रतिपादन कौन किए थे? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा स्किनर। कौन किए थे? स्किनर किए थे। मिरर ड्राइंग परीक्षण निम्न में से किसके मापन हेतु प्रयोग होता है? मिरर ड्राइंग परीक्षण, मिरर ड्राइंग परीक्षण किसके मापन हेतु प्रयोग किया जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी, अधिगम। किसके लिए? अधिगम के परीक्षण के लिए मिरर ड्राइंग परीक्षण किया जाता है। सूक्ष्म शिक्षण चक्र का प्रथम पद होता है। सूक्ष्म शिक्षण चक्र का प्रथम पद क्या होता है? तो इसका प्रथम पद होता है पहले, सबसे पहले योजना बनाना। क्या होता है? योजना बनाना। मानसिक आयु का प्रत्यय दिया था, मानसिक आयु का प्रत्यय दिया था यानी कौन दिए थे? तो इसका आपका राइट आंसर क्या होगा? Option number A, Binet Simon. कौन दिए थे? बिने साइमन। वीडियो को लाइक जरूर कर लीजिए, शेयर करिएगा। थॉर्नडाइक ने अपने सिद्धांत को शीर्ष किस शीर्षक से सिद्ध, सिद्ध किया? थॉर्नडाइक ने अपने सिद्धांत को किस शीर्षक से सिद्ध किया था? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? अधिगम के प्रयास एवं भूल से। किससे? अधिगम के प्रयास एवं भूल से सिद्ध किया था। इनमें से कौन मनोवैज्ञानिक भाषा विकास से संबंध है, यानी किस मनोवैज्ञानिक का भाषा विकास से संबंध है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? चोमस्की। किनका? चोमस्की का भाषा विकास से संबंध है। संकलनात्मक परामर्श के जन्मदाता हैं, संकलनात्मक परामर्श के जन्मदाता कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? थॉर्न। थॉर्न जो है संकलनात्मक परामर्श के क्या हैं? जन्मदाता हैं।
किंडरगार्टन, किंडरगार्टन विधि का प्रतिपादन किसने किया था? किंडरगार्टन विधि का प्रतिपादन कौन किए थे? कुक किए थे या फ्रोबेल किए थे या मॉन्टेसरी किए थे या डाल्टन किए थे? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर बी, फ्रोबेल। कौन किए थे? फ्रोबेल जो हैं किंडरगार्टन विधि का प्रतिपादन किए थे। ध्यान रहे, किंडरगार्टन विधि का प्रतिपादन कौन किए थे? फ्रोबेल। डिलेक्सिया संबंधित है, डिलेक्सिया किससे संबंधित है? लेखन संबंधी समस्या से, पढ़ने संबंधी समस्या से या गणितीय कौशल संबंधी समस्या से या वाक क्षमता संबंधी विकार से? किससे डिलेक्स डिसलेक्सिया का संबंध है? डिसलेक्सिया का संबंध किससे है या किससे संबंधित है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? पढ़ने संबंधी समस्या से क्या है? डिसलेक्सिया है। ठीक है। छात्र के अवांछित व्यवहार के संशोधन हेतु, छात्रों के अवांछित व्यवहार के संशोधन हेतु सबसे प्रभावी विधि है कौन सी? सबसे प्रभावी विधि है कि जो छात्र अवांछित व्यवहार करते हैं उसका संशोधन हो जाए। तो इसका राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? अवांछित व्यवहार के कारणों का पता लगाना तथा उपचारों का सुझाव देना। अगर कोई छात्र है अवांछित व्यवहार करता है तो पहले उस कारण का पता लगाएं, फिर उसका उपचारों का सुझाव दें। ठीक है, ये ध्यान रहे। इसका right answer option number D होगा। अधिगम का पठार है, इनमें से कौन सा अधिगम का पठार कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका? ऑप्शन नंबर बी, अधिगम में अवरुद्ध वर्धन। अधिगम में अवरुद्ध वर्धन को क्या बोलते हैं? अधिगम का पठार कहते हैं। निम्न में से कौन सा विस्मृत का कारण नहीं है? निम्न में से कौन सा विस्मृत का कारण नहीं है? सीखने में कमी या स्मरण करने की इच्छा, मानसिक द्वंद्व या सीखने की दोषपूर्ण विधियाँ, कौन सा ऐसा विस्मृत का कारण नहीं है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? स्मरण करने की इच्छा। स्मरण करने की जो इच्छा होती है वही विस्मृत का कारण नहीं है। अगर किसी चीज़ को आप लर्न यानी स्मरण करते रहेंगे, इच्छा जागृत रहेगी, तो आप कोई चीज़ विस्मृत नहीं कर पाएंगे, भूलेंगे नहीं। जो संबंध स्किनर का चूहों से एवं थॉर्नडाइक का संबंध बिल्लियों से था, वही संबंध कोहलर का था किससे? कह रहे हैं जो संबंध स्किनर का चूहों से है एंड थॉर्नडाइक का संबंध बिल्लियों से है, वही संबंध कोहलर का किससे है? कुत्तों से, बंदरों से, मुर्गियों से या वन मानुष से? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? वन मानुष से। किससे है कोहलर का संबंध? वन मानुष से। ध्यान रहे, यानी स्किनर का संबंध चूहा से है, थॉर्नडाइक का संबंध किससे? बिल्ली से, और कोहलर का संबंध वन मानुषों से, वन मानुषों से है। अधोलिखित में गणित संबंधी अधिगम अक्षमता को कौन सा पद परिभाषित करता है? अधोलिखित में गणित संबंधी अधिगम अक्षमता को कौन सा पद परिभाषित करता है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? गणना दोष। कौन करता है? गणना दोष।
अभिप्रेरणा, अभिप्रेरणा का प्रत्याशा सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है? अभिप्रेरणा का प्रत्याशा सिद्धांत किसके द्वारा दिया गया है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? विक्टर ब्रूम, विक्टर ब्रूम के द्वारा दिया गया है अभिप्रेरणा का प्रत्याशा का सिद्धांत, अभिप्रेरणा का प्रत्याशा सिद्धांत। सी डब्ल्यू एस एन का अर्थ है, सी डब्ल्यू एस एन का अर्थ क्या होगा हिंदी में? तो इसका राइट क्या आंसर हो जाएगा? विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे। सी डब्ल्यू एस एन का मतलब है विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे। याद हो जाए आपको, सी डब्ल्यू एस एन, इसका क्या अर्थ होगा? सी डब्ल्यू एस एन का अर्थ हिंदी में होगा विशिष्ट आवश्यकता वाले बच्चे। छात्रों में सही व्यवहार के परीक्षण हेतु सर्वाधिक महत्वपूर्ण क्या है? छात्रों में अगर सही व्यवहार के परीक्षण हेतु किया जाए यानी परीक्षण किया जाए तो सबसे महत्वपूर्ण क्या चीज़ है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? सही व्यवहार का प्रस्तुतिकरण करना। सही व्यवहार का क्या करना चाहिए? प्रस्तुतिकरण, ना कि उस पर पुरस्कार दे, प्रशंसा, दंड, ऐसा नहीं, सही व्यवहार का प्रस्तुतिकरण। द बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म नामक पुस्तक के लेखक हैं। द बिहेवियर ऑफ ऑर्गेनिज्म नामक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? स्किनर है। कौन है? स्किनर है। ओके, निम्न में से कौन सी कक्षा शिक्षण में जनतांत्रिक शिक्षण नीति नहीं है? निम्न में से कौन सी कक्षा शिक्षण में जनतांत्रिक शिक्षण नीति नहीं है? तो इसका राइट आंसर क्या होगा? व्याख्यान में। किसमें? व्याख्यान में। ये था आपका आखिरी क्वेश्चन। मैं ऐसा वीडियो आपको जरूर समझ में आई होगी तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा और अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। पहली बार चैनल से जुड़े हैं तो जरूर सब्सक्राइब करिएगा। धन्यवाद।